नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे sundaram finance लिमिटेड कंपनी के बारे में। इस कंपनी का एनालिसिस करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स अगर हम बात करेंगे यहाँ पे sundaram finance कंपनी के बारे में, यहाँ पे 21,000 करोड़ का मार्केट कैप है और स्टॉक का अगर हम बात करेंगे यहाँ पे करंट लेवल पे स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 1910 पे ट्रेडिंग हो रहा है और स्टॉक का जो ऑल टाइम हाई था यहाँ पे 2884 पे ऑल टाइम हाई था, जो कि स्टॉक ऑलमोस्ट यहाँ पे 1000 रुपीज़ करेक्शन हो चुका है। अभी अगर हम बात करेंगे ये स्टॉक में तो यहाँ पे पहले इसका कंपनी का और कंपनी जो बिजनेस करता है, बिजनेस किस फील्ड में करता है, जो कि फाइनेंस कंपनी है, आप सबको पता है, जो कि यहाँ पे व्हीकल फाइनेंस, उसके साथ में यहाँ पे होम फाइनेंस, उसके साथ में म्यूचुअल फंड, जनरल इंश्योरेंस, उसके साथ में finance and service distribution company का ये बिजनेस है। उसके हिसाब से अगर हम जाके देखते हैं यहाँ पे रेवेन्यू में, रेवेन्यू में इतना बढ़िया सा ग्रोथ नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन जो रेवेन्यू अभी पोस्ट किया हुआ है 1286 करोड़ का रेवेन्यू पोस्ट किया हुआ है, कोई बुरा भी नहीं है। इस हिसाब से हम, हम अगर बात करेंगे यहाँ पे रेवेन्यू कोई बुरा भी नहीं है, क्योंकि 1286 करोड़ का यहाँ पे बिजनेस भी हुआ है। अगर हम ईयर ऑन ईयर की कैलकुलेशन देखेंगे तो यहाँ पे जरूर यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे डिक्लाइन नजर आ रहा है, जो कि पहले 1392 करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू हुआ था, उसके बाद में 1286 करोड़ का रेवेन्यू हुआ है। अगर हम नेट प्रॉफिट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे दिसंबर का क्वार्टर में 343 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला था। इसी हिसाब से अभी अगर इस क्वार्टर में हम देखेंगे तो यहाँ पे 289 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला है, जो कि पूरा डिक्लाइन नजर आ रहा है। तो अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर के बारे में बात करेंगे 259 से 289 अभी इसमें नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। अगर लास्ट चार क्वार्टर में हम नेट प्रॉफिट देखते हैं, यहाँ पे 1104 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। अगर हम रेवेन्यू के बारे में बात करेंगे 5121 करोड़ का रेवेन्यू देखने को मिल रहा है, जो कि रेवेन्यू ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे मार्च 2019 को भी अगर हम देखते हैं, यहाँ पे 3696 करोड़ था, उसके बाद में 4700 हुआ, उसके बाद में 5200 हुआ। तो इस हिसाब से प्रॉफिट अगर देखेंगे तो प्रॉफिट अभी 1100 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। इसी हिसाब से अगर हम जाके यहाँ पे रिजर्व देखते हैं, रिजर्व तो हमेशा ग्रोइंग होते जा रहा है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये भी बहुत बढ़िया है। तो इस हिसाब से अगर हम प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे पहले 36.69% प्रमोटर के पास में होल्डिंग था, यहाँ पे 35.93% अभी ये होल्डिंग देखने को मिल रहा है। लेकिन एफ आई के होल्डिंग यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है, ये एक बड़ा पॉजिटिव साइन है। तो यहाँ पे एफ आई ने इन्वेस्टमेंट बहुत यहाँ पे इंक्रीज कर रहे हैं, अपना हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। यहाँ पे अगर हम डी आई के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 10.87% डी आई के पास में है और पब्लिक के पास में 40.96% का होल्डिंग है।
अगर आज के दिन में अगर इस स्टॉक में हम देखते हैं, यहाँ पे 1910 के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, 1.87 परसेंटेज का गिरावट देखने को मिला है। अगर हम इस स्टॉक में देखते हैं, यहाँ पे डिलीवरी यहाँ पे 41 परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है, जो कि दस हज़ार आठ सौ इकसठ क्वान्टिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है। 4544 क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, जो कि मार्जिन डिलीवरी है। तो यहाँ पे इस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे अगर किसी का पोर्टफोलियो में है तो उनको क्या करके चलना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी वन थाउजेंड रुपीज उनका स्टॉक यहाँ पे नीचे आ चुका है। अगर किसी के पोर्टफोलियो में होगा तो उनका मन में यही सवाल होगा कि ये स्टॉक बुरा है तो ये स्टॉक में से निकल जाना चाहिए क्या। फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, मार्केट तो अभी जिस हिसाब से करेक्शन हुआ है, जरूर इसके बाद में एक बढ़िया सा रैली आने के लिए बहुत बढ़िया सा रैली हमें देखने को मिल सकता है, जो कि ये रैली बहुत ये मिनिमम तो सिक्स मंथ्स तक चलने वाला है। जो रैली आएगा उसके बाद में बढ़िया सा सिक्स मंथ से एक साल तक बढ़िया सा एक रैली दिखाने वाला है निफ्टी में, ठीक है। लेकिन ये सारे स्टॉक ना जिस हिसाब से जिसका रिजल्ट बढ़िया है, कंपनी ठीक है, तो ये सब अपना जो टारगेट है ना, टारगेट जरूर अचीव कराएंगे। लेकिन अगर इसी हिसाब से हम बात करेंगे स्टॉक का टारगेट क्या है, स्टॉक बिल्कुल यहाँ पे आ चुका है, जो कि ऑलरेडी ये लेवल पे सपोर्ट ले चुका है। अगर आप सपोर्ट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे देखिए स्टॉक यहाँ पे काफ़ी दिन से यहाँ पे एक सपोर्ट, मेजर सपोर्ट बनाया था, तो इसी हिसाब से यहाँ पे मेजर सपोर्ट ले चुका है, तो यहाँ पे ये मेजर सपोर्ट है। अगर हम बात करेंगे टारगेट के बारे में, टारगेट क्या हो सकता है फ्रेंड्स, अगर हम टारगेट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे आपको बिल्कुल एक चीज़ नजर आएगा। अगर आप देखते हैं यहाँ पे ये जो लेवल है ना, यहाँ पे ये जो लेवल है, ये एक मेजर, पहले एक मेजर सपोर्ट रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस ले सकता है, ठीक है, क्योंकि आप अगर गौर से देखेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा जूम करता हूँ, यस, आप अगर यहाँ पे नोटिस करेंगे तो यहाँ पे देखिए स्टॉक यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस लिया, उसके बाद में अगर आप देखेंगे यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट लिया, यहाँ पे भी कई बार कैंडल सपोर्ट लिया है, पाँच छः कैंडल यहाँ पे सपोर्ट लिया है, उसके बाद में यहाँ पे भी तीन चार कैंडल सपोर्ट लिया है, उसके बाद में यहाँ पे भी लिया है तीन कैंडल्स, उसके बाद में यहाँ पे भी फोर कैंडल्स लिया है, उसके बाद में यहाँ पे काफ़ी सारे कैंडल्स इसी रेंज में ही घूम रहा है। तो यहाँ पे एक मेजर सपोर्ट रह सकता है। अगर आपको ये स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग करना है, अगर आप लॉस में हैं, मेरे हिसाब से इमीडिएटली आपको लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये स्टॉक में अपना टारगेट जरूर अचीव होगा। मैं आपको जो बता रहा हूँ ना, किस बेसिस पे बता रहा हूँ, क्योंकि मैं पुराना एक्सपीरियंस के बेस पे बता रहा हूँ, ये स्टॉक में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे swingtrade का अपॉर्चुनिटी है, अगर आपको इसमें swingtrade करना है तो भी लेके चल सकते हैं। अगर आप देखेंगे अभी का मार्केट में बहुत सारा स्टॉक में बहुत सारा वैल्यूएशन पे बहुत अच्छा अच्छा स्टॉक मिल रहा है, अगर उसमें आप पोजीशन बनाना चाहते हैं तो मैं मना नहीं करूंगा, लेकिन इसमें अगर आपका लॉस में है तो अगर आप एग्जिट लेना चाहते हैं, मैं आपको इतना ही सलाह दे सकता हूँ, ये स्टॉक में आप लॉस बुक, लॉस बुक मत कीजिए, क्योंकि टेक्निकल के हिसाब से मुझे जहां तक समझ में आ रहा है, जो भी मैं पाँच साल के एक्सपीरियंस से मुझे जहां पता चल रहा है, यहाँ पे फाइनेंशियली ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे हमारा जो टारगेट है, रिजर्व भी बहुत बढ़िया से ग्रोइंग हो रहा है, यहाँ पे रेजिस्टेंस ले सकता है। लेकिन आप बोले कि कब लेगा, एक महीने में अपना टारगेट अचीव हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर ऐसे बात किया जाए तो एक महीने में भी हो सकता है, एक हफ्ते में भी हो सकता है, वो किसी के हाथ में नहीं है, ठीक है। लेकिन स्टॉक में हम पोजीशन जरूर बना सकते हैं, या तो होल्ड तो जरूर रख सकते हैं, इतना तो हमारे हाथ में पेशेंस है। कोई भी स्टॉक अगर बाय करते हैं, हम होल्ड करने का पेशेंस हमारा हाथ में ही होता है, ठीक है। अगर कोई भी स्टॉक में ऑलरेडी पोजीशन बना के रखे हैं, वो होल्ड करना हमारा हाथ में होता है, वो पेशेंस हमारा हाथ में है, ठीक है। अगर हम Stock Market में गेन लेने के लिए आए हैं तो पेशेंस अगर रखेंगे अच्छा सा स्टॉक में तो हमें गेन जरूर मिलेगा, ये तो इतना मैं आपके साथ में कंफर्म बता सकता हूँ, ठीक है। इसी हिसाब से अगर हम बात करेंगे स्टॉक से यहाँ से लेके यहाँ तक का कितना परसेंटेज का गेन है, जो कि 24 परसेंटेज का गेन आपको मिल सकता है। अगर इस स्टॉक में आप मैक्सिमम अगर आप थ्री मंथ्स भी टाइम देंगे, थ्री मंथ्स में, थ्री टू सिक्स मंथ्स में आपको 24 परसेंटेज का गेन जरूर मिल जाएगा, इसमें कोई भी शॉक नहीं है, बहुत बढ़िया सा स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन कोई भी स्टॉक में आप पोजीशन बनाएंगे ना तो आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, उसी बेसिस पे आपको किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाना है, ठीक है। यहाँ पे तो आपको सीख के करना है, या तो इसमें मेरा कोई बाइंग और सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है फ्रेंड्स। एक अच्छा सा स्टॉक है तो मैंने इसीलिए कवर किया कि स्टॉक में काफ़ी गिरावट हो चुका है। तो अभी हमारा काफ़ी सारे फ्रेंड्स का सवाल आ रहा था कि ये स्टॉक में सुंदरम में मैंने पोजीशन बनाया हुआ है, क्या मैं एग्जिस्ट लॉस बुक कर लूँ? उसके लिए मैंने वीडियो कवर किया कि ये स्टॉक में आपको लॉस बुक मत कीजिएगा, आपको प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, ठीक है। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट है आप मेरे साथ में ज़रूर जुड़ सकते हैं, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, या आप ये व्हाट्सअप में ज़रूर मेरे साथ में कॉन्टैक्ट में आ सकते हैं पर्सनली अगर कॉन्टैक्ट में आना चाहते हैं, ठीक है। उसके साथ में आप बोले कि आपको कैसे पता चलता है कि यहाँ पे यहाँ तक आएगा, ये जो सवाल है ना, ये सवाल का जवाब थोड़ा सा ये होता है। अगर आप एक्सपीरियंस के साथ में आप अगर Stock Market में थोड़ा टाइम देंगे और यहाँ पे टेक्निकल चार्ट पैटर्न को स्टडी करेंगे, आपको भी ये चीज़ जरूर पता चल जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस किस हिसाब से काम करता है, कंपनी का फाइनेंशियल किस हिसाब से चेक करते हैं, इसी बेसिस पे ये सब डिपेंड होता है, ठीक है ना। कंपनी अगर फंडामेंटली अगर आपने अच्छा से स्टॉक को सिलेक्शन किया है, ठीक है, कंपनी अगर फाइनेंशियली ग्रोथ दे रहा है, अगर रिजर्व बढ़िया से ग्रोइंग हो रहा है, कंपनी का परफॉर्मेंस भी बढ़िया से ग्रोइंग हो रहा है, तो इस हिसाब से ये जो है तो इमीडिएटली अगर स्टॉक का जो चार्ट रिएक्ट नहीं करेगा, लेकिन सुनर और लेटर अपना टारगेट ही अचीव हो जाएगा, ठीक है। ये मेरा मैं पाँच साल का जो तजुर्बा है मैं आपके सामने ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन और एक चीज़ भी मैं आपको बता रहा हूँ फ्रेंड्स, आपका पोर्टफोलियो में कोई भी स्टॉक है, कोई भी स्टॉक है, हमने पहले से चर्चा किए हैं, तो आपको एक सिंपल काम करना है, किसी में भी लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने कभी भी कोई स्टॉक का अगर जिक्र भी किया हूँ तो आपको पेशेंस के साथ में होल्ड करना है। लॉस बुक करेंगे तो आपका पोर्टफोलियो में लॉस हो जाएगा, अगर पेशेंस के साथ में होल्ड करेंगे अपना टारगेट जरूर अचीव होगा, ये इतना मैं आपको बता सकता हूँ, ठीक है। और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आपका अगर स्मॉल कैप स्टॉक है उसमें टू परसेंटेज इन्वेस्टमेंट कीजिए एक ही स्टॉक में आपका पोर्टफोलियो का। अगर लार्ज कैप स्टॉक ले रहे हैं तो उसमें फाइव परसेंटेज इन्वेस्टमेंट कीजिए। पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन जरूर रखिए, ठीक है। पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन नहीं रखेंगे तो आपको लॉस हो जाएगा। और आपके पोर्टफोलियो में अगर मैक्सिमम थर्टी स्टॉक है, ऐसा हो सकता है आपके साथ में, बिल्कुल हो सकता है, मेरे साथ में होता है, चार पांच स्टॉक आपका ऐसे ही पड़ा रहेगा, एक साल से डेढ़ साल तक पड़ा रहेगा, तो उसमें टारगेट अचीव नहीं होता है, ठीक है। और हर एक स्टॉक में आपको टारगेट अचीव हो जाएगा ऐसा कभी होता नहीं, हम सोचते जरूर है, ऐसा कभी होता नहीं है। तीन चार स्टॉक हमेशा आपका ऐसे पड़ा रहेगा, एक दो साल का रेंज में भी पड़ा रहेगा। swingtrade के लिए आपने लिए होंगे, छः महीने में आपका टारगेट अचीव हो जाएगा, लेकिन वो अक्सर होता नहीं है। आपका पोर्टफोलियो में कम से कम एक से डेढ़ साल दो साल तक भी पड़ा रह सकता है। तो लेकिन बाकी जो स्टॉक है ना वो रोटेट होगा ना, वो आपको कमा के देगा, तो उसके लिए हमें कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर लीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो में। Thank you.